Hi guys, welcome to another episode of current affairs. आज की तारीख है 13 फरवरी 2021। हमारे दो चैनल्स हैं पिनेकल और फ्रंटियर आईएएस, और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम, इन दोनों को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और ये सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह 4 बजे अवेलेबल हो जाता है। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे Telegram हैंडल्स फ्रंटियर आईएएस और S S C C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि किस राज्य सरकार ने कोविड नाइनटीन वॉरियर मेमोरियल के निर्माण की घोषणा की है, तो इसका सही जवाब था ओडिशा। और आपसे दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि विज्ञान में महिलाओं और लड़कियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है, इसका सही जवाब था 11 फरवरी। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देखो आज के सेशन का, किस देश ने हाल ही में एक बहुराष्ट्रीय समुद्री अभ्यास अमन आयोजित किया है, तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी पाकिस्तान। तो पाकिस्तान नेवी ने 11 से 16 फरवरी 2021 तक कराची के तट पर अभ्यास अमन का आयोजन किया है। अमेरिका, चीन, रूस, ब्रिटेन, तुर्की, ईरान, इंडोनेशिया सहित कुल 46 देश इसमें भाग ले रहे हैं। रूस एक दशक में पहली बार नाटो सदस्यों के साथ सैन्य अभ्यास में शामिल होगा। आखिरी बार 2011 में रूसी और नाटो नौसेना बलों ने संयुक्त अभ्यास में भाग लिया था। टुगेदर फॉर पीस स्लोगन के तहत इस अभ्यास में 46 देशों को संगठित किया गया है। इस अभ्यास का उद्देश्य समुद्री डकैती, आतंकवाद और अन्य अपराधों से लड़ने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा देना है, जो समुद्री सुरक्षा और स्थिरता के लिए खतरा पैदा करते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, विश्व यूनानी दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी 11 फरवरी। तो हर साल 11 फरवरी को विश्व यूनानी दिवस मनाया जाता है। यह दिन हर साल महान यूनानी विद्वान और समाज सुधारक हकीम अजमल खान की जयंती के रूप में मनाया जाता है। वह एक प्रख्यात भारतीय यूनानी चिकित्सक थे। वह नई दिल्ली में जामिया मिलिया इस्लामिया के संस्थापकों में से एक थे। विश्व यूनानी दिवस का मुख्य उद्देश्य यूनानी चिकित्सा पद्धति के माध्यम से स्वास्थ्य देखभाल के बारे में जागरूकता फैलाना है। अगला क्वेश्चन देखो, बुश फायर नामक इमेज के लिए wild life photographer of the year people's choice award किसने जीता है? तो इसका सही जवाब है option number B Robert Irwin. तो Australian wild life photographer Robert Irwin ने wild life photographer of the year people's choice award प्रतियोगिता में पहला पुरस्कार जीता है।
रॉबर्ट ने बुश फायर नामक इमेज के लिए यह पुरस्कार जीता, जो कि 2020 में विनाशकारी ऑस्ट्रेलियाई बुश फायर की तस्वीर है। यह तस्वीर में देखिए, यह तस्वीर उन्होंने केप यॉर्क, क्वींसलैंड में Steve Irwin wild life reserve के पास ड्रोन का इस्तेमाल करके ली थी। अगला क्वेश्चन देखो, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के थिंक टैंक TIFAC ने हाल ही में कौन सा नौकरी पोर्टल लॉन्च किया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, सक्षम। तो विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के अंतर्गत कार्यरत एक स्वायत्त संगठन प्रौद्योगिकी सूचना पूर्वानुमान और मूल्यांकन परिषद यानी technology information forecasting and assessment council TIFAC ने नई दिल्ली में अपना थर्टी फोरवां स्थापना दिवस मनाया। स्थापना दिवस कार्यक्रम की थीम आत्मनिर्भर भारत के लिए प्रौद्योगिकी, नवाचार और अर्थव्यवस्था थी। इस अवसर पर TIFAC ने दो नई पहल लॉन्च की। पहला सक्षम श्रमिक शक्ति मंच, एक ऐसा जॉब पोर्टल जो MSME की जरूरतों और श्रमिकों के कौशल को एक साझा मंच प्रदान करेगा, जिससे श्रमिक सीधे MSME से जुड़ेंगे और करीब 10 लाख श्रमिकों को रोजगार मिलेगा। और दूसरा, राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था को मजबूती देने के उद्देश्य से समुद्री शैवालों की व्यावसायिक खेती के लिए सी वीड मिशन को लॉन्च किया गया। सक्षम जॉब पोर्टल ठेकेदारों की भूमिका को खत्म करने के साथ-साथ श्रमिकों के कौशल दक्षता के स्तर की पहचान करने और उनके लिए स्किल कार्ड विकसित करने में मदद करेगा। अगला क्वेश्चन देखो, किस राज्य की भीमबेटका गुफाओं में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण ने दुनिया के सबसे पुराने जानवर का जीवाश्म यानी फॉसिल पाया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश के भोपाल से 40 किलोमीटर दूर स्थित यूनेस्को के संरक्षित क्षेत्र भीमबेटका में शोधकर्ताओं ने दुनिया के सबसे पुराने जानवर का जीवाश्म खोजा है। यहाँ तस्वीर में देखिए, भीमबेटका में मिले जानवर का जीवाश्म करीब 57 करोड़ साल पुराना है। इसका नाम डिकिनसोनिया है और देश में पहली बार इस जानवर का जीवाश्म मिला है। बात करें यहाँ पर मध्य प्रदेश की, तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है गांधी सागर डैम चंबल और Indira Sagar dam Narmada. National parks में आता है Kanha tiger reserve, Panna national park, Pench national park और बांधवगढ़ नेशनल पार्क। मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल एडिशनल चार्ज और चीफ मिनिस्टर है Shivraj Singh Chauhan. World heritage sites में आता है बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट्स एट सांची और खजुराहो ग्रुप ऑफ मॉन्यूमेंट्स। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में किस अभिनेत्री का संस्मरण अनफिनिश्ड लॉन्च किया गया है? इसका सही जवाब है option number B, Priyanka Chopra. तो हाल ही में प्रियंका चोपड़ा जोनस का संस्मरण अनफिनिश्ड जारी किया गया है।
इसे 9 फरवरी को जारी किया गया था और एक दिन के भीतर भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका दोनों में काफी लोकप्रिय हो गया है। पुस्तक Amazon.in पर नंबर एक बेस्ट सेलर के रूप में सूचीबद्ध है। अगला क्वेश्चन देखो, विश्व रेडियो दिवस 2021 की थीम क्या है? तो इसका सही जवाब है option number B, new world new radio. तो विश्व रेडियो दिवस 2021 पूरे देश में 13 फरवरी को मनाया जाता है। यूनेस्को के 36वें सत्र ने 13 फरवरी को विश्व रेडियो दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की। इस वर्ष विश्व रेडियो दिवस की 10वीं वर्षगांठ का उत्सव नई दुनिया नया रेडियो थीम के साथ मनाया जा रहा है। विश्व रेडियो दिवस के संस्करण को तीन मुख्य उप थीम में विभाजित किया गया है। Evolution, the world changes radio evolves, innovation, the world changes radio adapts and innovates, connection, the world changes radio connects. अगला क्वेश्चन देखो, किस राज्य ने हाल ही में भारतीय स्टेट बैंक के साथ ई चालान को लागू करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, मेघालय। तो मेघालय पुलिस ने शिलोंग ट्रैफिक पुलिस के अधिकार क्षेत्र के भीतर ई चालान को लागू करने के लिए भारतीय स्टेट बैंक के साथ एक समझौता ज्ञापन यानी एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। ई चालान प्रणाली एक डिजिटल ट्रैफिक प्रवर्तन समाधान यानी एनफोर्समेंट सॉल्यूशन है। प्रणाली को वाहन और सारथी मोबाइल ऐप्स के साथ एकीकृत किया गया है और इससे ट्रैफिक अधिकारियों को ऐप्स के माध्यम से ट्रैफिक उल्लंघनकर्ता जैसे वाहन और ड्राइवर के विवरण प्राप्त करने में मदद मिलेगी। बात करें यहाँ पर मेघालय की, तो इसकी कैपिटल है शिलोंग, सीएम है कोनराड संगमा और गवर्नर है सत्यपाल मलिक। अगला क्वेश्चन देखो, चालीसवें आईएनसीए अंतर्राष्ट्रीय कांग्रेस का आयोजन किस शहर में किया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, कोलकाता। तो केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तहत national atlas and thematic mapping organisation NATMO ने कोलकाता में चालीसवें आईएनसीए अंतर्राष्ट्रीय कांग्रेस का आयोजन किया है। यह कांग्रेस भौतिक और आभासी दोनों मोड यानी फिजिकल एंड वर्चुअल मोड में आयोजित की गई है। इंडियन नेशनल कार्टोग्राफिक एसोसिएशन यानी आईएनसीए कार्टोग्राफिक और भूस्थानिक प्रौद्योगिकी विदों का एकमात्र पेशेवर निकाय यानी प्रोफेशनल बॉडी है। इसकी स्थापना 7 अगस्त 1979 को हैदराबाद में की गई थी। बात करें वेस्ट बंगाल की, तो इसके यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है Sundarban wild life sanctuaries. West Bengal की कैपिटल है कोलकाता, गवर्नर है जगदीप धनखड़ और चीफ मिनिस्टर है ममता बनर्जी। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में बारहवें विश्व पैरा एथलेटिक्स ग्रां प्री दुबई में किस भारतीय ने स्वर्ण पदक जीता है? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, दोनों ए और बी, यानी निमिषा सुरेश और देवेंद्र कुमार। तो पैरा एथलीट देवेंद्र कुमार और निमिषा सुरेश ने दुबई के बारहवें विश्व पैरा एथलेटिक्स ग्रैंड प्रिक्स के प्रथम दिवस पर गोल्ड मेडल जीता है। भारत ने पहले दिन कुल छह पदक जीते हैं। यहाँ उन्हें तस्वीर में देखिए, देवेंद्र ने पुरुषों की डिस्कस थ्रो स्पर्धा में और निमिषा ने 5.25 मीटर के प्रयास के साथ महिलाओं की लंबी कूद स्पर्धा में गोल्ड जीता है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो मल्टीनेशनल मैरीटाइम एक्सरसाइज अमन पाकिस्तान ने आयोजित की है। वर्ल्ड यूनानी डे फरवरी 11 को मनाया जाता है। Wild life photographer of the year people's choice award Robert Irwin को दिया गया। TIFSC ने सक्षम नाम से एक जॉब पोर्टल लॉन्च किया है। मध्य प्रदेश की भीमबेटका केव्स में वर्ल्ड्स ओल्डेस्ट एनिमल का फॉसिल पाया गया है। अनफिनिश्ड प्रियंका चोपड़ा का मेमोयर है। वर्ल्ड रेडियो डे 2021 की थीम है new world new radio. Meghalaya ने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ ई चलान के लिए एमओयू साइन किया है। चालीसवां आईएनसीए इंटरनेशनल कांग्रेस कोलकाता में आयोजित किया गया है। और twelfth world para athletics grand prix Dubai में इंडियन निमिषा सुरेश और देवेंद्र कुमार ने गोल्ड जीता है। बात कर लेते हैं आज के सेशन की क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस अभिनेत्री का संस्मरण अनफिनिश्ड लॉन्च किया गया है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, विश्व यूनानी दिवस कब मनाया जाता है? इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और Telegram हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.